हलो दोस्तो आप सभी का यूनिक राना चैनल पे स्वागते दोस्तो पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं जहां पर प्रैक्टिस काता था वहां पर फुटबोल खेलना चालू कर दिया और वहां पर मैं फिलार प्रैक्टिस नहीं कर सकता और उसके यसे मेरे को practice करने में उतना मज़ा नहीं आया और मैं decide किया कि वहाँ पे flips को practice नहीं करूंगा कोई नया location को ढूंडूंगा और मैं location को ढूंता रहा और उस दिन के बाद मेरे को एक location का पता चला जहां पे बालू भी था ग्रास भी था और ground भी बहुत बढ़ा था जहां पे मै मेरे को बहुत अच्छा भी लगए तो आप लोग भी देखो मेरा वह location लेस्टार्ट दा वीडियो दोस्तों मेरे को नया location मिल चुका था जिसको सी में मैं area को भी progress करना चालू कर दिया जिसको no-handed cart will भी बोलते हैं दोस्तों area दो पकड़ का होता है एक है gymnastic area और एक है tricking area हम लोग सबसे पहले gymnastic area को progress करेंगे फिर हम लोग tricking area को progress करेंगे काफी दोस्तों मेरे को काई दिनों से message कर रहे थे कि area को progress करो area को कब progress करोगे वीडियो कब लाओगे तो finally दोस्तों हम लोग आ चुके area को practice करने और area को एकदम basic से advanced level तक improve करेंगे दोस्तों मेरे को area एकदम ही नहीं आता मेरे को सिर्फ cartwheel आता है और one-handed cartwheel आता है जिसके बाद से मैं area को पोग्डेस करूंगा तो दोस्तों आप लोग चैनल पे बने रहो और काफी सारा नया नया अपडेट्स भी आता रहेगा काफी नया नया challenges और काफी नया कुछ try हम लोग flip से related ही तो आप लोग चैनल पे बने रहना और आप लोग के मन में अगर कोई भी ऐसा crazy आइडिया आता है तो मेरे को comment करके बोलना मैं उसको try करने का कोसिस करूंगा और आप लोग comment करके कुछ challenge भी दे सकते हो और कोई combo भी suggest कर सकते हो जिसको मैं try करने का कोसिस करू करूंच कर दोव सकते हो तो दोस्तों यह था आज का वीडियो जहां पर मैं न्यू लोकेशन में फ्लिप्स को प्रैक्टिस किया और आज मैंने एरियाल को भी ट्राय किया जिसको नो हैंडेट काट्रिल भी बोलते हैं और दोस्तों आप लोग कॉमेंट में बताना कि आप लोग के साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप लोग जहां पर प्रैक्टिस करते थे वहां पर कुछ सुरू हो गया और आप लोग को कभी किसी दूसरे लोकेशन पर सीफ्ट होना पड़ा और आप लोग यह भी बताना कि आप लोग घर में प्रैक्टिस करते हो या फिर आप लोग ग्राउंड में प्रैक्टिस क झाल झाल